तो पोहे से जो नमकीन पोहा बंता है वो तो हमने अकसर खाया है लेकिन आज हम पोहे से बनाएंगे एक डैजर्ट तो यहां पर मैंने एक कप पोहा लिया उसे अच्छे से वाश कर लिया और यह देखिए तो इसमें जो क्या होता है जो गंदगी होती है वो निकल जाती है और फिर पानी निकाल के हम उसको थोड़ी दिर रेस्ट करने देंगे इससे क्या होगा कि जो पोहा है वो हमारा मिश मिश क्या होता है भूनने के बाद थोड़ी सी फूल भी जाती है तो यह हम निकाल देंगे और उसके बाद मैं डाल रही हूं इसके अंदर थोड़े से काजू तो काजू को भी हमें अच्छे से बून लेना है बड़ी आसी खुश्बू आ जाएगी तो बस एक मिनट भ और उसे भी हमने घी में सौटे कर लिया अच्छे से यानि जो खुश्बू है वो और बढ़ जाती है अब उसी पैन में मैंने क्या किया है थोड़ा सा पानी डाल दिया एक कटोरी के करीब पानी डाला है और जैसे पानी में बोईल आ जाए तो यहां पे डाल दीजे आप ग ग्हीं क्योंकि यह जो सारी रैसिपी है ग्हीं में ही बनाईएगा और यहां पर जैसे ग्हीं गरम हो जाए वो जो पोहा हमने भीगो के रखावा था सौफ्ट हो चुका है उसके अंदर हम डाल देंगे और इसको भी एक से डेड़ मिनट के लिए अच्छे से बहुन लेंग है और दो तीन हरी लाइची भी दरदरी कूट के हमने इसके अंदर डाल दी बहुत बढ़िया खुश्बू और फ्लेवर आता है और यह देखिए मिक्स कर दिया और उससे क्या होगा कि जितना भी गुड़ का पानी था ना पोहा सारा एब्सॉप कर लेगा और जितने भी ड प्रशाद के रूप में भी खाया जाता है तो आप इसको चाहे तो भोग लगा के खा लें या फिर एजड़ डेजर्ट के रूप में इसको सर्फ करें बहुत ही टेस्टी रेसिपी है तो फटा फट से उठाइए पोहा और बस इस पार एक नई रेसिपी ट्राइ कीजिए त तब तब के लिए थैंक्यों वोचिंग जाता है